आसमान में काले घने बादल हैं और इन काले बादलों के बीच कहीं चांद जो है वो जाकर छिप गया है। लेकिन आपको यकीन दिलाता हूं कि ये चांद अब हमसे ज्यादा दिन छिपकर रह नहीं सकेगा। इसकी लुका छिपी का खेल अब खत्म होने वाला है, क्योंकि हमारे चंद्रयान 3 ने शुरू कर दिया है चंद्रमा तक का सफर। नमस्कार, आप देख रहे हैं न्यूज बाइस्कोप और मैं हूं राकेश रंजन। श्री हरिकोटा के सतीश धवन अंतरिक्ष केंद्र से शुक्रवार 14 जुलाई को चंद्रयान 3 का लॉन्च किया गया और ये लॉन्च जो है वो सफल रहा है और ये बड़ी खुशखबरी है। चंद्रयान 3 कब तक पहुंचेगा आपको चांद तक, आज ये भी आपको बताने जा रहा हूं। लेकिन पहले बता दूं, दोपहर दो बजकर पैंतीस मिनट पर चंद्रयान को लॉन्च किया गया और यहां पर जो है फैट बॉय रॉकेट जिसे आप कहते हैं उसके जरिए चंद्रयान को लॉन्च किया गया। फैट बॉय मतलब L V M three M four rocket के जरिए इसे लॉन्च किया गया। ये रॉकेट जो है भारी चीजों को लेकर ऊपर की ओर जाता है और इसलिए इसे फैट बॉय कहा जाता है। लॉन्चिंग के बाद सबसे पहले अगर हम बात करें तो बूस्टर और पेलोड को अलग किया गया और तीसरे और अंतिम चरण में क्रायोजेनिक इंजन स्टार्ट हुआ और इसके बाद हमारा चंद्रयान 3 चंद्रमा की ओर तेजी से आगे बढ़ने लगा। जैसे ही ये ऑर्बिट में स्थापित हुआ, सतीश धवन केंद्र में उपस्थित सारे वैज्ञानिक जो है खुशी से झूम उठे, जश्न का माहौल हो गया। और ऐसा ही जब चंद्रयान जो 3 लॉन्च किया गया था तो हमारे ऑफिस का भी था और यहाँ पर सभी जो है उस वक्त तालियां बजाकर इसका स्वागत कर रहे थे। चंद्रयान 3 की अगर हम बात करें तो इसे जो है चांद तक पहुंचने में तकरीबन 42 दिनों का वक्त जो है वो लगने वाला है। अगर आप चंद्रयान 2 से इसकी तुलना करें तो चंद्रयान 2 जो है 48 दिनों में चांद पर पहुंचा था, तो चंद्रयान 3 को जो है 42 दिनों में चांद पर पहुंचाने का इसरो का इरादा है। मतलब कि पहले से कम समय लगेगा और जो अभी बातें बताई जा रही है उसके अनुसार 23 अगस्त को शाम पांच बजकर सैंतालीस मिनट पर चंद्रयान 3 का जो लैंडर विक्रम है वो लैंड करेगा चांद पर। तो आपको ये बता दूं, हालांकि स्थिति में परिवर्तन हो सकता है, कुछ फैक्टर्स जो है वो काउंट में लिए जा सकते हैं, लेकिन जो अभी बातें कही जा रही हैं वो यही है। अब आपको ये बता दूं कि जो हमारा चंद्रयान 3 है वो लैंड कहां करेगा, जो इसका लैंडर है वो उसे लेकर कहां उतरेगा। तो आपको बता दूं कि ये चांद के दक्षिणी ध्रुव पर, साउथ पोल पर जो है ये उतरने वाला है। आपको ये भी बता दूं कि चांद तक पहुंचने वाले गिने चुने देश ही हैं। अमेरिका है, रूस है, चीन है और भारत इसके बाद आ जाएगा। तो अब आप समझिए कि ये तीन देश भी साउथ पोल पर नहीं उतरे हैं, तो भारत अगर साउथ पोल पर सफल लैंडिंग कर लेता है तो ऐसा करने वाला वो दुनिया का पहला देश बन जाएगा और ये ऐतिहासिक होगा। तो ये बातें हैं। अब चुनौतियां क्या-क्या हैं अगर हम उसे देखने की कोशिश करें तो देखिए, सबसे पहली चुनौती जो है वो ये है कि चांद पर सॉफ्ट लैंडिंग हो लैंडर की, ये सबसे ज्यादा जरूरी है। तो लैंडर विक्रम की अगर सॉफ्ट लैंडिंग हो जाती है तो पहली कामयाबी हासिल होगी। हालांकि अभी इसके लिए हमें इंतजार करना है क्योंकि अभी चंद्रयान 3 जो है वो यात्रा में है, सफर पर ही है चांद तक के। इसके बाद जो रोवर होगा वो जो चांद की सतह है उस पर चहलकदमी कैसे करता है, मतलब रोवर के मून वॉक पर भी सबकी नजर होगी। अब जो रोवर मून वॉक करेगा और जो जानकारियां इकट्ठा करेगा वो देगा और फिर उससे चांद के बारे में और बहुत सारी चीजें जानी जा सकेंगी। तो ये सारी चीजें जो है चंद्रयान 3 से जुड़ी हुई हैं। देखिए, चांद से हमारा जो रिश्ता है ना वो बहुत पुराना है और बचपन से जुड़ा हुआ है। मुझे याद है कि जब मैं भी छोटा था, आप भी छोटे रहे होंगे, तो आपने ये देखा होगा कि जब मम्मी कुछ खिलाती है, माँ कुछ खिलाती है, तो वो जरूर साथ में गुनगुनाती है, चंदा मामा दूर के, पुआ पकावे गुड़ के, आप खाए थाली में, मुन्ने को दो प्याली में। तो चंदा मामा जो है तो एक आकर्षण तो वहां से था। जब आप बचपन से जवानी की दहलीज पर कदम रखते हैं तो फिर लोगों के ख्वाब में जो चीजें आती हैं वो आती हैं कि चांद सी महबूबा हो मेरी। तो वहां पर जो है वो रूप बदल जाता है चांद का। तो क्या रहस्य है चांद का, ये जानना बहुत जरूरी है। ये बातें मामा या महबूबा से आगे की हैं। चांद की सतह पर क्या चीजें हैं, क्या कुछ है, ये सारी बातें जो है वो चंद्रयान 3 के जरिए हम हासिल कर सकेंगे। हम उम्मीद करते हैं कि चंद्रयान 3 की चांद पर जो है वो सफल और सॉफ्ट लैंडिंग होगी और उसके बाद जो रोवर का काम है वो उसे बखूबी अंजाम देगा। तो चंद्रयान 3 के इस मिशन को, जो ये यात्रा है चांद तक की, उसे हम ढेरों शुभकामनाएं देते हैं और ईश्वर से प्रार्थना करते हैं कि ये यात्रा सफल हो और फलदायी हो। अभी के लिए इतना ही, इजाजत दें, नमस्कार।